लाजवन्ती नाम से ही जैसे कि समझ में आता है कि इस पौदे को शुने से ही वह शर्मा जाती है यानि करने का मतलब है कि सिर्फ इनसान के शुने से ही नहीं किसी भी चीज के सपर्श मातर से लाजवन्ती का पौदा सिकूड जाता है इस चुईमुई के पौधिक के पौश्टी गुनों के आदार पर लाजवन्ती को अडविद में आउशदी के रूप किया जाता रहा है लाजवन्ती के सेवन करने से ग्लेड का सुजन होता है और तेपदिक होने के त्रीवरता कम होती है 10-20 मीली लाजवन्ती के पत्ते के रस को नियम पुर्वप पिलाने से ग्लेड में सुजन में लाब होता है अगर आप मौसम के बदलाव के कारण खासी से हमेशा परेशान रहते हैं तो लाजवन्ती से इसका इलाज किया जा सकता है लाजवन्ती की जड़ को गले में बाने से खासी में लाब होता है अक्सर जादा मसालेदर खाना और बाहर का खाना खा लेने के कारण या किसी संक्रमन के वज़े से दस से खुल निकलने लगता तो लाजवन्ती का घरेलो उपाए असरदर तरीके से काम करता है तीन ग्राम लाजवन्ती के जड़ का पाउडर को धही के साथ खिलाने से लाब होता है बच्चों को तो हमेशा शोटे मोटे चोट या घाव लगते रहते हैं बिना चिंता कि ये लाजवन्ती का प्रयोग करने से जल्दी ठीक हो जाते हैं समान मातरा में लाजारू के जड़ का पेश्ट लगाने से जल्दी राहत मिलती है धन्यवाद